हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम msc mathematics 2020 का एंट्रेंस एग्जाम पेपर के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक इम्पॉर्टेंट बात कहना चाहता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। साथ में एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में, तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, इससे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर जो पिछले साल का पेपर है उसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन थे, ठीक है। पर क्वेश्चन आपको टू मार्क्स दिए जाते थे, यानी टोटल टू हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर पिछले साल हुआ था। टू आवर्स का आपको टाइम दिया गया था, ठीक है। टू आवर्स में आपको ये कंप्लीट करना था। तो अब चलिए बारी-बारी से जानते हैं, और साथ ही वीडियो के लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे इस पेपर को, इस पेपर का pdf कैसे आपको डाउनलोड करना है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, यहीं से छोड़ के मत जाइएगा लास्ट में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है। तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, उसके बाद ही उस पॉइंट पे जाइएगा कि कैसे pdf को डाउनलोड करना है। तो चलिए हम जानते हैं। तो यहाँ पर पहला, यहाँ पर एक चीज़ और बताना था, ये जो, जो पेपर मैंने यहाँ पे लिया है, इस पेपर में पहले से यहाँ पर कुछ टिक मार्क्स और यहाँ पर क्रॉस किए गए हैं, तो ये आंसर नहीं है। तो आप ये मत समझिएगा कि ये आंसर के लिए टिक किया गया है, बिल्कुल मत ऐसा समझिएगा। और बात करें आंसर की का, तो आंसर की आपको ddugu के ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं उसका आंसर की का भी pdf वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से उसे डाउनलोड करके मैच कर सकते हैं। तो चलिए बारी-बारी से क्वेश्चन देखते हैं। आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को देख सकते हैं। तो बारी-बारी से देखते हैं। तो यहाँ पर, अ, ऐसे क्वेश्चन दिए गए थे। यहाँ पर केवल इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर को मेंशन किया गया है, हिंदी लैंग्वेज का इसमें नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये हा, ये रहा पेपर जिसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है और पर क्वेश्चन आपको टू मार्क्स, और यहाँ पर कोई डिडक्शन मार्क्स नहीं था, यानी no minus marking was there, ठीक है। तो यहाँ पर कोई माइनस मार्किंग नहीं था। यहाँ पर आपको टोटल, अ, जितना भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, कर, आप कर सकते हैं, और यहाँ पर कोई माइनस मार्किंग नहीं दिया गया है, ठीक है। अब कट ऑफ का बात करें कि, अ, कितने पे एडमिशन हुआ है, क्या हुआ है, तो इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है। पिछले साल का कट ऑफ सारा मेरे चैनल पर अवेलेबल है, तो आप जाके कट ऑफ को वॉच कर सकते हैं कि कितने कट ऑफ पे और एडमिशन हुआ था और लास्ट कट ऑफ कितना गया था, चाहे वो ई डब्ल्यू एस हो, चाहे ओ बी सी हो, चाहे जनरल हो, चाहे डिसेबल्ड वालों का हो, चाहे और भी कोई कैटेगरी आते हों उनका हो, तो सारे लोग का वहाँ पे मैं मेंशन कर दिया हूँ, ठीक है। तो आपको वहाँ से देख लेना है कि कितने मार्क्स पे पीछे से एडमिशन हुआ है, तो वो आपको काफ़ी मदद करेगा इस साल तैयारी में। आपको ये आइडिया लग जाएगा कि कितने मार्क्स हमको इस साल लाना पड़ेगा ताकि DDU में एडमिशन मिल सके एमएससी मैथमेटिक्स से। तो कट ऑफ जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एडमिशन की तैयारी के लिए। तो ठीक है, तो आप उसे वॉच ज़रूर कीजिएगा। मैं DDUGU अपडेट नाम का एक प्लेलिस्ट अरेंज किया है, उसमें सारा वीडियो अपलोड आपको मिलेगा दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का, तो उसी में सारा वीडियो मैंने अरेंज किया है, तो आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो पेपर ख़त्म होने के बाद मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे इसका pdf डाउनलोड करना है। और बात करें सॉल्यूशन का, तो सॉल्यूशन का आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट सॉल्यूशन को डाउनलोड कर सकते हैं। पर pdf के लिए आपको एक साइट पे जाना होगा, वो साइट मेरी ऑफिशियल साइट है, मैंने उसे कुछ डिज़ाइन किया है, उस पर मैंने सारी चीज़ अपलोड करना स्टार्ट कर दिया है, तो आप उस पेज से, उस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन मैं आपको दिखाते चलता हूँ, थोड़ा फास्ट कर देता हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप भी बोर हो जाओगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और लाइक ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और साथ ही अगर आप डेली अपडेट, पेपर से रिलेटेड क्वेश्चन ये सब चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे मैं एडिशनल क्वेश्चन भी डालता हूँ वहाँ पे, जो कि इस साल पूछ सकते हैं, पूछा जा सकता है एग्ज़ाम में। तो मैं वहाँ पे रेगुलरली अपडेट रहता हूँ, तो वहाँ पर ज़रूर से ज्वाइन होइए ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो चलिए पेपर को और थोड़ा सा फास्ट करके देखते हैं। काफ़ी लोग यहाँ पेपर कंप्लीट नहीं वॉच करते हैं, डायरेक्ट लिंक पे जाओ, pdf डाउनलोड करो, वीडियो को पॉज कर दो। पर वीडियो में और भी जानकारी दी रहती है ताकि आप वीडियो को कंप्लीट देखें, पर कोई देखता नहीं है। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करिए ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। तो यहाँ पर टोटल अभी हम लोग 79 क्वेश्चन पे आ चुके हैं। तो यहाँ पर ये धीरे धीरे बाकी जो क्लास का पेपर है मैं धीरे धीरे अपलोड कर लूँ करूँगा, क्योंकि थोड़ा टाइम लगता है पेपर अरेंज करने में, तो थोड़ा सा दिक्कत हो रही है। तो आप बिल्कुल टेंशन मत करिए, धीरे धीरे सारी क्लासेस का यहाँ पर पेपर मैं अपलोड कर दूंगा। तो यहाँ पर फाइनली हम लोग लास्ट में आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 100 क्वेश्चन फाइनल होता है, ठीक है। यहाँ पर 100 क्वेश्चन फाइनल हो चुका, ठीक है।
तो ये रहा क्वेश्चन पेपर। अब हम बात करते हैं कैसे डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आपको वहाँ क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पर आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं, ये मेरी ऑफिशियल साइट है। तो यहाँ पर मैं रेगुलरली अपडेट रहता हूँ और यहाँ पर जो भी पेपर मिलता है मैं यहाँ पर अपलोड करता हूँ, जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स मिलता है मैं सारा यहाँ पर अपलोड करता हूँ। तो यहाँ पर आपको आने से क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पर मैंने एग्ज़ाम टिप्स भी डाला है कि कैसे पढ़ना है, तो और कैसे मैंने पढ़ के एग्ज़ाम क्रैक किया था ddu university का और मेरा एडमिशन हुआ था ओबीसी कैटेगरी से। तो इसे भी आप प्ले करके देख सकते हैं। फिर आप नीचे आएंगे तो कुछ मैंने इन्फॉर्मेशन बीएससी एमएससी के पेपर के रिगार्डिंग यहाँ पर अपलोड किया है। अब हम बात करते हैं कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड pdf दिख रहा होगा यहाँ पर लेफ्ट साइड में, यहाँ पर हैंड जो यहाँ पर इमोजी है इसके नीचे, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको पास दो ऑप्शन यहाँ पर खुलेंगे, पहला है क्रोम, दूसरा है ड्राइव। तो ये जो है ड्राइव का लिंक है, गूगल ड्राइव में मैंने पेपर अपलोड किया है, तो आपको ड्राइव पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी ईमेल आईडी से आप देखना चाहते हैं उस पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद ये pdf ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली देखिए अब पेपर यहाँ पर धीरे धीरे ओपन हो रहा है, क्योंकि 4.8 एम बी का है तो डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, नेट भी काफ़ी स्लो चल रहा है। तो इसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा तो आप पेपर देख सकते हैं, ठीक है। ये आप अपने भी ड्राइव में सेव कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, शेयर करके, ठीक है। और यहाँ पर आपको शेयर करके या डाउनलोड कोई भी ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं, ठीक है। हम फिर हम बैक आएंगे। फिर आपको क्या करना है, इस ब्लॉग को यहाँ पे ज़रूर से इसे फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर काफ़ी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे डालता रहता हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मैंने ब्लॉग यहाँ पर राइट किया है। तो आपको नीचे आना है, यहाँ पर यहाँ पर मैंने फॉलो किया है तो यहाँ पे अनफॉलो का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आपको फॉलो का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करके इसे फॉलो कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर ब्लॉग अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कंप्लीट जानकारी ddu university के द्वारा जो मिलता है हमें, मैं यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ, तो ज़रूर से इसे फॉलो कीजिएगा। और हाँ, इस अगर से इसमें कोई आपको डाउट लग रहा है, आपके दिमाग में कोई डाउट है, तो यहाँ भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस पेज के रिगार्डिंग कोई आपको हमको सुझाव देना है, फीडबैक देना है, तो यहाँ पर कमेंट में भी आप फीडबैक दे सकते हैं। तो ये रहा इन्फॉर्मेशन कि कैसे आपको पेपर का pdf डाउनलोड करना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड किया हूँ। अगर प्रोवाइड किया हूँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके अपना क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।